एडिटिंग के बाद जो सेकंड टास्क आता है वो आता है अपनी ही वीडियोस को वॉइस ओवर देना, वो भी अपनी ही आवाज़ में, जो कि एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है Filmora Mobile का नया अपडेट, जिसमें आपको मिलता है फिल्मोरा वॉइस क्लोनिंग का फीचर, जो आपकी ही लैंग्वेज में, आपकी वॉइस में आपकी वीडियो को वॉइस ओवर कर देगा, वो भी सिर्फ एक क्लिक में। कैसे, देखते हैं इस वीडियो के अंदर। तो पहले हम प्ले स्टोर पर जाएंगे और डाउनलोड करेंगे हमारा Filmora video editor. Simply open पे क्लिक करना है। आपको काफ़ी फीचर देखने को मिल जाएंगे, लाइक न्यू प्रोजेक्ट है, एक कैप्शन है। यहीं आपको ऑप्शन मिलता है एआई वॉइस क्लोनिंग का, जो हाल ही एक नया फीचर आपको अपडेट मिला है। सिंपली इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर टर्न ऑफ सर्विस है, you recognise, जिसमें अपने यहाँ पर क्या करना है, बाय टर्म पे को एक्सेप्ट करना है और रिकॉर्ड नाउ पे यहाँ पर क्लिक कर देना। ओके, अब इस तरह का जो है आपको जो है एक पैराग्राफ मिलेगा जिस पे आपने रिकॉर्ड करना है अपनी वॉइस के अंदर, ताकि जो सॉफ्टवेयर वो एनालाइज कर सकें आपकी डेप्थ की, आपकी वॉइस की डेप्थ को, आपके बोलने के स्टाइल को अच्छे से कॉपी कर पाए। तो सिंपली रिकॉर्ड बटन पे टैप करना है और फिर जो ऊपर पैराग्राफ दिया वो अपने यहाँ पर पढ़ना है। तो फटाफट हम ये चीज कर लेते हैं। इतना करने के बाद सिंपली अपने से स्टॉप कर देना है। एंड यहाँ आपको आएगा रिकॉर्ड अगेन या फिर माई रिकॉर्डिंग यहाँ पर चेक कर सकते हैं। सिंपली क्रिएट पे आपने क्लिक कर देना है और यहाँ आपकी प्रोसेसिंग यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी। It depends on your voice data और आपके इंटरनेट कनेक्शन और फ़ोन की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, ये वॉइस आपको अराउंड 29 लैंग्वेज सपोर्ट करता है। You can use this voices for text to speech language. Okay, यहाँ आपका लगा टैप टू लिसन इंग्लिश या पोर्तुगीज आप कर सकते हैं। यहाँ पर हम प्लीज सिंपली क्या करेंगे, सेव वॉइस पे क्लिक कर देंगे। Now you have to go to create video. Okay, तो हम यहाँ क्या करें, टेक्स्ट टू स्पीच करने वाले हैं या टेक्स्ट टू वीडियो करने वाले हैं। तो यहाँ पर टेक्स्ट टू स्पीच करेंगे। तो जैसे कि हम यहाँ पर क्या है कि वीडियो क्रिएट करने वाले हैं, हम एक शॉर्ट क्रिएट कर रहे हैं गेमिंग न्यूज़ चैनल के लिए। सिंपली हमने यहाँ पर टाइटल लिख दिया है एंड अब मुझे यहाँ पर करना है इसे वॉइस ओवर। सिंपली टेक्स्ट layer को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा टेक्स्ट टू स्पीच का। सिंपली इस पर क्लिक कर देना आपने टेक्स्ट टू स्पीच। आपको वॉइसेस देखने को मिल जाएंगी। आप इन खुद की वॉइस बना सकते हैं जो हमने पहले तरीका बताया था उससे। सेकंड, यहाँ आपको जो अपने वॉइस सेव कर रखी हैं वो यहाँ पर आप क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं अपनी जो पहले हमने वॉइस यहाँ पर क्रिएट कर रखी है उनको सिलेक्ट करूँगा एंड क्रिएट बटन पे क्लिक करूँगा। अब देखिए बड़ी आसानी से जो है आपका जो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है and text to speech is now available on your audio. Red Dead Redemption finally coming to PC October 29। तो इस तरह से आप वॉइस क्लोन यूज़ कर सकते हैं Filmora Mobile एप्लीकेशन के ऊपर।